प्रदेश के सबसे बड़े राजनीतिक परिवारों में से एक यादव परिवार फिर से एक हो सकते हैं। दरअसल चाचा शिवपाल यादव और भतीजे अखिलेश यादव के बीच सुलह की खबरें आ रही हैं। विधानसभा चुनाव से पहले अखिलेश यादव और चाचा शिवपाल यादव साथ साथ हो सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के जन्मदिन पर अखिलेश और शिवपाल साथ आ सकते हैं। आज इसी पर बात करेंगे, दिखाते हैं एक रिपोर्ट।
22 नवंबर को पूर्व सीएम और सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव का जन्मदिन मनाया जाएगा। सूत्रों की माने तो चाचा शिवपाल यादव और भतीजे अखिलेश की बातचीत हो चुकी है। दोनों नेताओं के बीच बातचीत के बाद अखिलेश यादव के तेवर नरम नजर आ रहे हैं। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि विधानसभा चुनाव से पहले सैफई परिवार की कलह खत्म हो सकती है। सब कुछ ठीक रहा तो चाचा भतीजे एक साथ मुलायम सिंह यादव का जन्मदिन मनाएंगे। कहा यह भी जा रहा है कि मुलायम सिंह यादव की भी शिवपाल से बात हुई है। बातचीत में शिवपाल सिंह के करीबियों को सम्मान देने का आश्वासन मिला है। इसी सिलसिले में अखिलेश यादव अपने पिता मुलायम सिंह से मिलने दिल्ली पहुंचे। आपको बता दें कि अखिलेश और शिवपाल की आपसी रार से पार्टी को हो रहे नुकसान के बाद मुलायम सिंह यादव सक्रिय हो गए हैं। मुलायम का कहना है कि पार्टी कार्यकर्ताओं से बात करेंगे और हर मंडल पर पार्टी का प्रचार करेंगे। बीते दिनों गठबंधन को लेकर पूछे गए सवाल पर अखिलेश यादव ने कहा था कि बड़े दलों से फिलहाल गठबंधन की कोई संभावना नहीं है। हाँ, छोटे दलों को हम अपने साथ जोड़ने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा था कि बड़े दलों के साथ हमने गठबंधन किया, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ।
पिछले चुनाव के पहले सपा और यह प्रसपा जो शिवपाल जी और अखिलेश जी की दोनों पार्टियां तो एक ही थी और लगातार एक ही साथ रह के चुनाव लड़े हैं, अलग हो गए तो केवल एक चुनाव लड़े हैं। तो इनके एक होने से कांग्रेस की सेहत पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि यह चुनाव मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश में दो राष्ट्रीय दलों के बीच में पहली बार होने जा रहा है। यहाँ कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी आमने सामने है।
देखिए, उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव करीब है। आदरणीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में विश्वास जताते हुए उत्तर प्रदेश के छोटे दल सभी समाजवादी पार्टी के साथ आ चुके हैं। कुछ दल बचे हैं, वो भी समाजवादी पार्टी के साथ आ जाएंगे। हम समझते हैं कि जहां तक प्रसपा का सवाल है, आदरणीय अखिलेश यादव जी उस पे फैसला करेंगे, लेकिन 2022 में प्रदेश की जनता माननीय अखिलेश यादव जी को इस प्रदेश का मुख्यमंत्री बनते देखना चाहती है।
Uttar Pradesh में अगले साल विधानसभा के चुनाव हैं। ऐसे में तमाम पार्टियां अपनी चुनावी रणनीति को अंजाम देने में जुटी हैं। बीते दिनों अखिलेश यादव ने चाचा शिवपाल को लेकर कहा था कि उनकी अपनी पार्टी है, यशवंत नगर से वे चुनाव लड़ते हैं, ऐसे में उनके खिलाफ हम अपना प्रत्याशी खड़ा नहीं करेंगे। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि अगर शिवपाल यादव की पार्टी का कोई मजबूत उम्मीदवार मैदान में होगा तो हम उसका भी समर्थन कर सकते हैं। उन्होंने ये जरूर कहा कि भले वो पार्टी में हैं या नहीं हैं, लेकिन परिवार में जरूर हैं। इन सब बातों से लगता है कि 22 नवंबर को जो होगा वो समाजवादी पार्टी के हित में होगा। Special desk, K News India.
Bulletin में।